हलो फ्रेंट्स आज हम सीखेंगे टेक इटड़ो में फ्लाइट मार्किट को कैसे डिटेक्ट करते हैं आप यहाँ क्रूड ओयल डिसमबर का फाइव मिनिट चार्ट देख सकते हैं जो की एक MCX चार्ट है आप यहाँ देख सकते हैं कि ये flat market indicate कर रहा है बट live market में flat market को detect करना कैसे possible है इस Take It Pro software से live market में भी आप flat market को बहुती easily detect कर सकते है और कैसे flat market को detect करने के लिए हम इन lines को check करेंगे ये MSD indicator है आप देख सकते हैं ये जो green upward direction arrow है ये buy signal है और ये red downward direction arrow cell signal है जब इस signal arise होंगे तो आपको check करना पड़ेगा अगर ये lines दोनों parallel या फिर overlap करके move करते हैं इसका मतलब ये flat market detect कर रहा है for example ये वाला signal देखिए यहाँ line parallel है इस cell signal पे भी line parallel ही move कर रहा है इस buy signal पे जो line है वो overlap कर रहा है इस cell signal पे भी line overlap कर रहा है अब ये वाला signal देखिए इस buy signal पे जो line है वो नीचे parallel move कर रहा है बट कुछी देर में देख सकते हैं ये जो red line है ये blue को cross करके ऊपर की दरफ जा रहा है इस zero axis के नीचे से इसका मतलब ये एक perfect buy signal है और इस cell signal पे देखिए ये जो red line है वो blue को cross करके नीचे के तरफ आ रही है इस zero line के ऊपर से जिसका मतलब ये एक perfect cell signal है अब यहाँ पर देखिए इस वाले signal है यहाँ पर एक green signal arise हुआ है बट जो नीचे जो line है ये parallel move कर रहा है और इस cell signal पे भी जो दोनों lines है वो parallel move कर रहा है जिसका मतलब इस position पे हम अपना trade initiate नहीं करेंगे आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर भी हमें कोई signal confirmation नहीं मिल रहा है क्योंकि इस green वाले buy signal के लिए यहाँ पे lines जो है parallel move कर रहे हैं इस cell signal के लिए lines जो है overlap कर रहा है इस buy signal के लिए भी जोनो lines overlap कर रहा है अगेन एक और cell signal arise हुआ है बट यहाँ पर भी जो line है overlap कर रहा है इसका मतलब हम अगर इन conditions को properly check करके take it pro software को use करें तो live market में flat market losses को बहुत ही easily avoid कर सकते हैं thank you for watching this video इस software के बारे में अत्रिक जानकारी के लिए subscribe कीजिए हमारे channel on YouTube और आप हमारे website पे visit भी कर सकते हैं